हलो बच्चो आज हम आपको दो वर्णों से बने सब्द बताने जा रहे हैं तो चलिए देखिए कैसे होता है चल चल ये अलग वर्ण है ये अलग वर्ण है इसको जब हमें एक साथ जोड़ दिये तो यहाँ चल हो गया अब अब घर घर टब टब चल चल बस बस वक वक पर अत्र पत्र ये तो जोड़ दिये वर्ण अकेला होता है जब वर्ण को हमें एक साथ जोड़ते हैं तो मेरा सब्द बन जाता है जैसे हुगा घर अलग है अर अलग है इसको हमें एक साथ जोड़ दिये हैं तो घर हो गया है बा अलग है और सा अलग है इसको एक साथ जोड़ दिये तो बस हो गया अब चलिए दो वर्णों से बने हम वाक्य बनाते हैं कैसे बनता है अब अब मत मत लर अलग अलग है इसको वाके में हम पढ़ेंगे अब मतलर घर तक चल सब फल चक नल पर जल भर छत पर चट यह हो गया हमारा दो बरनों से वाके यहां फिगर के साथ दिया हुगा है आपको कोपी पर लिखके इसको याद करना है दो बरनों के दसको शब्द याद करना है उसके बाद उससे बने वाकी याद करना है ठीक फिर नेक्स्ट वीडियो में हम अगला कुछ परहाई करेंगे तब तक के लिए बाए